हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो के अंदर हम लोग कवर करेंगे सैयद मुश्ताक अली T20 series की जो अगला मैच खेला जाएगा MUM versus SAU के बीच में। इस वीडियो के अंदर दोस्तों मैं आपको दोनों ही टीमों के पूरी इन्फॉर्मेशन शेयर करूंगा बैटिंग ऑर्डर के साथ। दोस्तों MUM और SAU के कौन से प्लेयर आपको इस मैच के अंदर ओपन करते हुए दिखेंगे, कौन से प्लेयर फर्स्ट राउंड पे खेलते हुए नजर आएंगे, सारे प्लेयर्स का बैटिंग ऑर्डर के साथ दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कि कौन से बॉलर आपको इस मैच के अंदर कंप्लीट 4 ओवर तक बॉलिंग करते हुए दिखेंगे और किसे आप कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए ले सकते हैं। सारे प्लेयर्स का आपको रिकॉर्ड शेयर करने वाला हूं। तो दोस्तों ये वीडियो आपको बहुत ज्यादा हेल्प करेगा, तो एक बार इस वीडियो को लास्ट तक जरूर वॉच करना पूरी इंफॉर्मेशन के लिए। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को एक बार सब्सक्राइब जरूर कर लेना। दोस्तों इस वीडियो के नीचे आपको सब्सक्राइब का बटन मिल जाएगा, आप जैसे दोस्तों इस पर क्लिक करेंगे आपको यहाँ पे बेल आइकन देखने को मिलेगा। इस पर क्लिक करने के बाद ऑल का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इसको भी एक बार सेलेक्ट जरूर कर लेना ताकि आने वाले T10 और T20 matches का वीडियो मैं जैसे ही अपलोड करूंगा आपके पास सीधे नोटिफिकेशन जाएगा और सारी मैचेस का जानकारी आपको इसी प्रकार मिल पाएगा। दोस्तों अगर आपको हमारा बताया गया स्टैट्स पसंद आता है, इस वीडियो से अगर आपको जरा भी हेल्प मिलता है तो एक बार इस वीडियो को लाइक करके हमें सपोर्ट जरूर करना दोस्तों। और सबसे इंपॉर्टेंट है कि आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लें। दोस्तों आपको यहाँ पे एक एरो का बटन देखने को मिलेगा, अगर आपने अपडेट कर दिया है तो फिर आपको मोर का ऑप्शन देखने को मिलेगा, ठीक है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप का लिंक शो हो जाएगा। इस ग्रुप में ज्वाइन करना जरूरी है क्योंकि लाइनअप के बाद आपको फाइनल टीम यहीं पे मिलेगा अगर कोई भी चेंजेस होता है तो। अभी तो हम लोग स्टेट्स को देखते हुए फॉलो करते हुए दोस्तों सारी इन्फॉर्मेशन को टीम बनाएंगे ही, लेकिन हो सकता है कि एक दो प्लेयर आफ्टर टॉस चेंज हो तो वही टीम में आपको फाइनल टीम के रूप में टेलीग्राम ग्रुप में आपको प्रोवाइड कर दूंगा, तो एक बार जरूर ज्वाइन कर लेना है। इस वीडियो के नीचे आपको लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, और जहां आप कमेंट करते हैं दोस्तों पहला कमेंट पे लिंक आपको पिन कर दिया है, आप क्लिक करके इजी ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए अब इन्फॉर्मेशन की ओर आगे बढ़ते हैं दोस्तों। ये जो मैच है 4:30 में ये मैच आपको देखने को मिलेगा। मुंबई के जीतने के चांसेस इस मैच के अंदर थोड़े ज़्यादा है दोस्तों, बाकी 150 160 के आसपास आपको एक एवरेज स्कोर देखने को मिल जाएगा। बैटिंग फ्रेंडली पिच है। MUM की जो टीम है दोस्तों अभी तक देखोगे 3 मैचेस खेल चुका है, 2 मैचेस जीता है और 1 मैच लॉस करते हुए आए हैं। लेकिन वहीं अगर SAU का रिकॉर्ड देखते हैं तो 4 मैच के अंदर 3 मैचेस इन्होंने जीता है और 1 मैच लॉस किया है। देखो बाकी अगर आप देखेंगे दोस्तों तो मुंबई की टीम काफी मजबूत टीम है, हालांकि SAU की टीम 3 मैचेस भले जीता हो लेकिन मुंबई की टीम ज्यादा मजबूत है। चलिए बैटिंग ऑर्डर पे फोकस करते हैं दोस्तों। यहाँ पे अजिंक्य रहाणे की पहले बात करते हैं तो ये दोस्तों ओपनर बैट्समैन है, ठीक है। पहले मैच के अंदर ओपन करते हुए इन्होंने 0 रन बनाया था, दूसरे मैच के अंदर 12 रन, फिर दोस्तों यहाँ पे 34 रन स्कोर करा है। ध्यान रखना टीम के कैप्टन है, लीड करते हैं दोस्तों यहाँ पे मुंबई की टीम की तरफ से ये आपको कैप्टनसी का रोल करते हुए दिखेंगे। 3 मैच के अंदर अगर आप इनका स्कोर देखते हैं तो टोटल 46 है। इनके साथ ओपन करने के लिए पृथ्वी शॉ आते हैं। पहले मैच के अंदर 32 रन स्कोर कराया, फिर यहाँ पे 10 रन बनाया, फिर यहाँ पे 6 रन बनाए हैं। टोटल देखोगे दोस्तों तो 3 मैच के अंदर इन्होंने 48 रन स्कोर कराया है। ये दोनों के दोनों ओपनर बैट्समैन रहने वाले हैं आज मुंबई की टीम की तरफ से।
बाकी अगर आप देखेंगे जायसवाल के बारे में, फर्स्ट राउंड पे खेलेंगे, पहले मैच के अंदर 46 रन, फिर 7 रन, फिर 45 रन स्कोर करा है, तो ये भी टीम के फर्स्ट राउंड का बैट्समैन है। बाकी श्रेयस अय्यर सेकंड डाउन पे खेलेंगे, पहले मैच के अंदर 3 रन, फिर 8 रन, फिर 15 रन स्कोर करा है। 3 मैच के अंदर टोटल देखोगे तो 26 रन बनाया हुआ है। बाकी सरफराज खान की बात करेंगे दोस्तों तो ये पहले मैच के अंदर थर्ड डाउन पे आए थे, 37 रन स्कोर करा, फिर यहाँ पे 2 रन, फिर 26 रन। ओवरऑल देखोगे 3 मैच के अंदर तो 65 रन बनाया हुआ है। शिवम दुबे की बात करेंगे, 3 मैच के अंदर दोस्तों 83 रन बनाया हुआ है दोस्तों। बाकी शैम गुबलानी की बात करेंगे, 3 मैच के अंदर 19 रन बना के दोस्तों 5 विकेट इन्होंने निकाला हुआ है। टीम का मिडिल ऑर्डर का बैट्समैन है, लगभग 3 से 4 नंबर पर आपको बैटिंग करते हुए दिख जाएंगे और बॉलिंग कंफर्म दोस्तों आपको 4 ओवर तक निकालते हुए दिखेंगे मुंबई की टीम की तरफ से, तो आप इनको एज ए बॉलर अपने टीम के अंदर टारगेट कर सकते हो। अमन खान का रिकॉर्ड देखेंगे तो बैटिंग बॉलिंग से फ्लॉप रहा है, आप इनको ड्रॉप कर सकते हैं। हार्दिक थोरन की बात करेंगे दोस्तों, पहले मैच के अंदर 6 नंबर पे खेलते हुए 7 रन स्कोर करा है, फिर 5 रन, टोटल 3 मैच के अंदर देखोगे तो 12 रन बनाया हुआ है। तनुष की बात करेंगे दोस्तों, पहले मैच के अंदर 4 ओवर की गेंदबाजी में 1 विकेट निकाला हुआ है, फिर यहाँ पे 28 रन प्लस 2 विकेट, टोटल देखोगे 2 मैच के अंदर 28 रन बना के 3 विकेट अभी तक निकाला हुआ है। बाकी अगर आप देखोगे दोस्तों यहाँ पे धवल कुलकर्णी के बारे में तो दोस्तों इन्होंने एक ही मैचेस खेला है, 3 ओवर की गेंदबाजी में 1 विकेट निकाला था। बाकी तुषार देशपांडे की बात करेंगे तो 3 मैच के अंदर टोटल 3 रन बना के 4 विकेट निकाल चुके हैं। ये भी अपने स्पेल के 4 ओवर तक गेंदबाजी करते हुए दिख जाएंगे मुंबई की टीम की तरफ से। पहले मैच के अंदर 2 विकेट, फिर 2 विकेट, फिर 1 विकेट निकाला हुआ है। सॉरी, टोटल अगर आप इनका विकेट्स की संख्या की बात करेंगे तो 5 विकेट टोटल निकाल चुके हैं इस सीरीज के अंदर। मोहित की बात करेंगे दोस्तों, 3 मैच के अंदर 4 विकेट निकाला है। पहला और लास्ट मैच के अंदर देखोगे तो इन्होंने दो दो विकेट निकाला हुआ है, फास्टर गेंदबाज है। बाकी प्रशांत, इन्होंने एक ही मैचेस खेला है, 3 ओवर के गेंदबाजी में 1 विकेट इन्होंने निकाले हैं। तो दोस्तों ये मुंबई का रिकॉर्ड है और ध्यान रखना है कि लगभग आपको सेम बैटिंग ऑर्डर देखने को मिल जाएगा जो 4 ओवर तक बॉलिंग करा है। जैसे कि यहाँ पे मोहित, तुषार देशपांडे, ये आपको कंप्लीट दोस्तों 4-4 ओवर बॉलिंग करते हुए दिख जाएंगे। बाकी अगर आप SAU का रिकॉर्ड देखते हैं तो पुजारा, इनका रिकॉर्ड देखोगे टीम के ओपन करेंगे, पहले मैच के अंदर 14 रन स्कोर करा, फिर 57 रन, फिर 11, फिर 6 रन। टोटल देखोगे 4 मैच के अंदर 88 रन स्कोर करा है। इनके साथ ओपन करने के लिए आते हैं तरंग, पहले मैच के अंदर 4 रन, फिर 17 रन, फिर 2 रन, टोटल देखोगे 51 रन स्कोर करा है। दोनों के दोनों ही ओपनर बैट्समैन है। बाकी देसाई का रिकॉर्ड देखोगे पहले मैच के अंदर 12 रन, फिर 59 रन स्कोर करा है। ये भी दोस्तों यहाँ पे 2 ही मैचेस खेला है लेकिन ओपन करते हुए दिखे थे दोस्तों, ध्यान रखना ये तीनों प्लेयर ही आपको, तीनों में से दोस्तों आपको 2 खिलाड़ी ओपन करते हुए दिखेंगे। और यहाँ पे दोस्तों पुजारा हालांकि फर्स्ट राउंड पे खेलने के लिए आते हैं किसी किसी मैच में, ये चीज ध्यान रखना। बाकी चांसेस है कि आपको इस मैच के अंदर पुजारा और तरंग ओपन करते हुए दिखेंगे। अगर देसाई खेलेंगे तो फर्स्ट राउंड पे फिर आपको देखने को मिलेगा। बाकी समर्थ की बात करेंगे दोस्तों, पहले मैच के अंदर फर्स्ट राउंड पे खेलते हुए 97 रन स्कोर कराया है, फिर यहाँ पे 12 रन, फिर 34 रन, फिर यहाँ पे 27 रन स्कोर कराया। टोटल 4 मैच के अंदर 170 रन अभी तक बना चुके हैं। पार्थ चौहान एक ही मैचेस खेला है, सेकंड डाउन पे खेलते हुए 3 रन इन्होंने बनाया हुआ है दोस्तों। बाकी सेल्डन का रिकॉर्ड देखोगे, सेकंड डाउन पे खेलते हुए पहले मैच के अंदर 17 रन बनाया हुआ है, फिर थर्ड डाउन पे आए थे 0 रन, फिर यहाँ पे सेकंड डाउन पे खेलते हुए 64 रन, फिर 26 रन।
टोटल 4 मैच के अंदर देखोगे 107 रन स्कोर कर चुका है। बाकी यहाँ पे बात करेंगे दोस्तों यहाँ पे मैन के बारे में दोस्तों, ये टीम के थर्ड डाउन पे खेलेंगे। पहले मैच के अंदर 6 रन बनाए थे, 3 ओवर के गेंदबाजी में विकेट नहीं मिला। फिर 9 रन बनाए थे, भी कोई विकेट नहीं मिला। फिर 12 रन 2 विकेट और लास्ट मैच के अंदर ये फ्लॉप रहा है। टोटल देखोगे 4 मैच के अंदर 27 रन बना के दोस्तों 2 विकेट निकाल चुका है इन्होंने। बाकी जय गोहिल का रिकॉर्ड देखोगे फोर्थ राउंड पे खेलते हुए पहले मैच के अंदर 17 रन स्कोर करा, फिर 6 रन, फिर 5 रन। टोटल देखेंगे 3 मैच के अंदर 29 रन बनाया हुआ है। जयदेव की बात करेंगे दोस्तों यहाँ पे ये टोटल 4 मैच के अंदर अभी तक 13 रन बना के 6 विकेट निकाल चुके हैं। फिक्स है कि SAU की टीम की तरफ से आपको 4 ओवर गेंदबाजी करते हुए दिखेंगे। टीम के कैप्टन भी है, बहुत बढ़िया बॉलिंग करते हैं दोस्तों, इनको अपने टीम के अंदर ट्राई कर सकते हैं। डेथ ओवर में भी गेंदबाजी मैक्सिमम टाइम पे करने के लिए आते हैं। बाकी अगर बात करेंगे चिराग जानी के बारे में, 4 मैच के अंदर दोस्तों 24 रन बना के 3 विकेट निकाला है। लास्ट मैच के अंदर 1 विकेट निकाले थे, इसके पहले मैच के अंदर फ्लॉप था, लेकिन फिर यहाँ पे 17 रन बना के 2 विकेट। अगर आप यहाँ पे बात करेंगे दोस्तों यहाँ पे धर्मेश जडेजा के बारे में, 3 मैच के अंदर टोटल 3 विकेट अभी तक निकाले हुए हैं। लास्ट मैच के अंदर 3 विकेट इनको 2 विकेट मिला था, उसके पहले मैच के अंदर फ्लॉप और पहला मैच में देखोगे तो 1 विकेट निकाला था। बाकी अगर आप देखेंगे कुशांक पटेल के बारे में, 3 मैच के अंदर 9 रन बना के 2 विकेट निकाला हुआ है। युवराज की बात करेंगे 3 मैच के अंदर दोस्तों 2 विकेट निकाला हुआ है। बाकी जडेजा 4 नंबर पर खेलते हुए 31 रन स्कोर करा है। चेतन की बात करेंगे दोस्तों पहले मैच के अंदर 1 विकेट और लास्ट मैच के अंदर उन्होंने 4 ओवर के गेंदबाजी पे 3 विकेट निकाले थे दोस्तों। ध्यान रखना अगर यहाँ पे दोस्तों चेतन खेलते हैं तो बहुत ही शानदार गेंदबाजी करते हुए दिख जाएंगे आपको, क्योंकि टीम के देखोगे दोस्तों तो डेथ ओवर पे गेंदबाजी करने के लिए दिखे थे लास्ट मैच के अंदर और 3 विकेट अपने नाम किया था। तो ये सारे रिकॉर्ड्स है दोस्तों मुंबई और SAU के, यहाँ पे सौराष्ट्र के सारे रिकॉर्ड्स आपके सामने बैटिंग ऑर्डर के साथ जो भी प्लेयर्स ने परफॉर्म करा है। और ध्यान रखना है कि ज्यादा पुराना रिकॉर्ड देख के ना आपको फायदा नहीं मिलेगा। अब 2014-15 में क्या खेला है प्लेयर्स, ये ज्यादा आपको यहाँ पे हेल्प नहीं करने वाला है। इस सीरीज के अंदर क्या बैटिंग ऑर्डर से क्या खेल रहे हैं इसको आप फोकस करेंगे तो आपको ज्यादा हेल्प मिलेगा। तो देखो आप यहाँ पे ना इसको ध्यान में रखते हुए, इंफॉर्मेशन को ध्यान में रखते हुए, बैटिंग ऑर्डर को ध्यान में रखते हुए अगर आप चाहे तो टीम आसानी से बना सकते हैं। हालांकि मैंने आपके लिए एक डेमो टीम तैयार किया हुआ है, एक बार टीम देख लो, आपको और ज्यादा हेल्प मिलेगा। तो शुरुआत करते हैं सबसे पहले विकेट कीपर में। तो शेल्डन जैक्सन बेस्ट रहेगा दोस्तों, टीम के सेकंड राउंड पे खेलने के लिए आएंगे। लास्ट मैच के अंदर 26 रन का पारी इन्होंने खेला है। टोटल 4 मैच के अंदर देखोगे 107 रन बना चुका है। तो इनको अपने टीम के अंदर हम लोग ट्राई करेंगे। SAU के टीम की तरफ से इंपॉर्टेंट प्लेयर है। बैटिंग में देखोगे दोस्तों 4 बैट्समैन को मैंने लिया हुआ है। सी पुजारा को ट्राई करेंगे दोस्तों, इनका भी रिकॉर्ड बहुत ही बढ़िया है, पूरे टूर्नामेंट के अंदर काफी बढ़िया खेला है दोस्तों। तो इनको भी अपनी टीम के अंदर आपको जरूर से जरूर ट्राई करना है। टोटल 4 मैच के अंदर 88 रन बना चुका है, ठीक है। बाकी समर व्यास की बात करेंगे, 4 मैच के अंदर 170 रन कर चुका है। दोनों के दोनों प्लेयर ना बैटिंग सेक्शन में आपके टीम के अंदर SAU की टीम की तरफ से इंपॉर्टेंट रहेगा। बाकी पृथ्वी शॉ को तो ट्राई करना ही है, बहुत ही बढ़िया खेले दोस्तों इस टूर्नामेंट के अंदर। टोटल 3 मैच के अंदर अभी तक 48 रन ही स्कोर करा है। लास्ट 2 मैच के अंदर देखोगे तो इनका स्कोर उतना बेटर है नहीं, लेकिन ध्यान रखना एक्सपीरियंस है तो मैं भी इस मैच के अंदर बढ़िया पारी खेल सकते हैं। बाकी वाई जायसवाल को मैं ट्राई करूंगा, ये भी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं दोस्तों।
ये जो 4 प्लेयर है जिसमें से MUM के 2 प्लेयर है और SAU के टीम की तरफ से 2 प्लेयर, मैं इन चारों को अपने टीम के अंदर ट्राई करता हूं, ठीक है। बाकी ऑलराउंडर सेक्शन में दोस्तों मैंने 3 ऑलराउंडर को लिया हुआ है। सी जानी बेस्ट रहने वाला है, शिवम दुबे को मैं ट्राई करूंगा और यहाँ पे दोस्तों एस मुलानी को भी ट्राई करने वाला है। ये जो 3 ऑलराउंडर प्लेयर है आपके टीम के अंदर होना सबसे ज्यादा जरूरी है दोस्तों। बाकी यहाँ पे बॉलिंग में देखते हैं, यहाँ पे 3 बॉलर को मैंने लिया हुआ है जिसमें से SAU के टीम की तरफ से 2 गेंदबाज है। देखो ये तो डेथ ओवर पे गेंदबाजी करेंगे, तुषार देशपांडे को भी मैंने इंपॉर्टेंट बताया था। बाकी मैं इनके साथ जा रहा हूं जो कि अभी तक दोस्तों बढ़िया खेले हैं और इस वजह से मैं ट्राई करूंगा। और ना इनका चांसेस है कि इस मैच के अंदर चेतन जो है बढ़िया बढ़िया प्लेयर है और देखो डेथ ओवर पे गेंदबाजी कर सकते हैं। लास्ट मैच के अंदर 3 विकेट निकाला था, इनका पॉइंट्स अपडेट नहीं हुआ है Dream11 पे, लेकिन ध्यान रखना बढ़िया प्लेयर है दोस्तों। तो चलिए मैं इनको अपने टीम के अंदर ट्राई करता हूं फिलहाल। बाकी टीम प्रीव्यू मेरा कुछ इस प्रकार का है। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए यहाँ पे शिवम दुबे और पृथ्वी शॉ को मैं ट्राई करता हूँ, ठीक है। तो अभी इस टीम को सेव कर लो, बाकी लाइनअप का वेट करना। अगर एक दो प्लेयर मेरे साइड से चेंज होता है ना तो फाइनल टीम आपको आफ्टर टॉस लाइनअप के बाद अपडेट कर दूंगा हमारे टेलीग्राम ग्रुप में। तो टेलीग्राम ग्रुप को मिस मत करना दोस्तों। इस वीडियो के नीचे मैंने आपको लिंक शेयर कर दिया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, और जहां आप कमेंट करते हैं दोस्तों पहला कमेंट पे लिंक आपको पिन कर दिया, आप क्लिक करके ईजी ज्वाइन कर सकते हैं। Thanks for watching, जय हिंद।